Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. तो आज हम ड्रॉ करने वाले हैं ये hyper realistic drawing का पार्ट थ्री। इसके दो पार्ट्स मेरे चैनल पे आपको मिल जाएँगे, नहीं तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक डाल दूँगी, आप लोग वहाँ से भी उसे देख सकते हैं। तो let's start the video. तो हम यहाँ पे यूज़ करने वाले हैं staedtler की फोर बी पेंसिल। उससे हम फर्स्ट लेयर को शेड करेंगे, उसके बाद फिर हम उसे ब्लेंड करेंगे अच्छे से। सेकेंड लेयर को ड्रॉ करने से पहले आप लोग ये अच्छे से देख लें कि फर्स्ट लेयर अच्छे से ब्लेंड हुई है या नहीं। अगर नहीं हुई है तो उसे अच्छे से ब्लेंड कर लें ताकि आपकी जो स्किन टोन है वो बहुत अनइवन ना दिखे और वो रियलिस्टिक लुक दे। तो मैं यहाँ पे पहले पूरे फेस को शेड कर लूँगी, उसके बाद फिर मैं उसको ब्लेंड करूँगी। अभी स्किन बहुत ज़्यादा रफ दिख रही है, बट इसे मैं अच्छे से भी ब्लेंड कर दूँगी तो ये बिल्कुल ही स्मूथ टेक्सचर दिखेगा। बीच बीच में आप लोगों को जो आपने आउटलाइंस ड्रॉ किए हैं उनको पहले हाईलाइट करते रहें, क्योंकि फिर आपको दिखेगा नहीं कि कहाँ पे कौन सा फीचर आपने ड्रॉ किया था, तो आप उसे भी हाईलाइट करते रहें। मैं यहाँ पे लिप्स का एरिया और फिंगर का एरिया छोड़ दूँगी, उसे शेड नहीं कर रही हूँ अभी, उसे बाद में देखेंगे हम। पहले हम पूरा फेस शेड कर लेते हैं और उसे अच्छे से ब्लेंड कर लेते हैं। आपको अगर किसी चीज़ का ट्यूटोरियल चाहिए या कोई फ़ोटो है जो आप चाहते हैं कि मैं इसका ट्यूटोरियल आपको बताऊं ड्रॉ करके, तो आप मुझे वो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हैं। मैं उसको ज़रूर ट्राई करूँगी ड्रॉ करने का और उसका ट्यूटोरियल प्रोवाइड करने का। आप लोग इसे प्लीज़ लास्ट तक देखिए ताकि आप लोगों को भी इस वीडियो का बेनिफिट मिल सके और आप लोग भी इसे ड्रॉ कर सकें। आप लोग चाहें तो इससे ड्रॉ कर लें, नहीं तो मैं आपको फ़ोटो प्रोवाइड कर दूँगी। आप मुझे डीएम भी कर सकते हैं इंस्टाग्राम पे, मेरी आईडी है दिशा डॉट आर्ट्स, तो आप लोग वहाँ पे भी मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं अगर आपकी कोई क्वेरी हो। मैं उसे सॉर्ट आउट करने का पूरा ट्राई करूँगी। एंड अब आप लोग इस वीडियो को अच्छे से देख लीजिए और यहाँ पे हम इसे अच्छे से ब्लेंड करेंगे ताकि ये जो स्किन अनइवन दिख रही है या ना दिखे, तो हम इसे बहुत अच्छे से ब्लेंड करेंगे। आप लोग देखेंगे कि कहीं पे जो ये लाइंस है पेंसिल की ये ना छूटें, तो इसका ध्यान आपको देना है। आप लोग यहाँ पे देख सकते हैं कि मैं कितनी देर तक इसे ब्लेंड कर रही हूँ। मैंने ये वीडियो फोर एक्स या फाइव एक्स की स्पीड पे सेट की है, तो आप लोग समझ सकते हैं कि इसकी रियल स्पीड क्या होगी। तो यहाँ पे हम यूज़ कर रहे हैं staedtler की सिक्स बी पेंसिल। आप यहाँ पे चारकोल पेंसिल का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मैं ये ट्राई कर रही थी कुछ, तो क्योंकि जो ग्रेफाइट होता है वो थोड़ा सा शाइन करता है और चारकोल शाइन नहीं करता है, तो मैं वही देखना चाहती थी कि जो ऊपर शेड आया है ब्लैक कलर से, जो मैंने आईज़ में शेडिंग की है वो मैंने चारकोल पेंसिल से की है। तो मुझे ये देखना था कि यहाँ पे भी वैसा लुक आता है या नहीं आता है, तो वैसा लुक नहीं आ रहा है। मैंने वो ट्राई कर लिया है आप लोग को बताने के लिए।
तो अब आप यहाँ पे चारकोल पेंसिल यूज़ कर सकते हैं और ग्रेफाइट के ऊपर चारकोल पेंसिल यूज़ नहीं होती है तो आप लोग पहले से ही चारकोल पेंसिल का यूज़ करें, ग्रेफाइट पहले ना यूज़ करें। शेडिंग के लिए आप लोग चारकोल पाउडर का भी यूज़ कर सकते हैं या फिर ग्रेफाइट पाउडर का भी यूज़ कर सकते हैं। अगर आप लोगों को ये पूरा वीडियो ग्रेफाइट से बनाना है तो आप चारकोल पेंसिल की जगह पर सिंपली ग्रेफाइट पेंसिल यूज़ कर सकते हैं।
तो हम लोग यहाँ पे ड्रॉ कर रहे हैं वाटर ड्रॉपलेट्स जो फेस से बह के आई हैं। तो इसे हम थोड़ा सा हल्का बनाएँगे क्योंकि वाटर जो होता है वो आपके फेस पे पता नहीं चलता है, तो इसलिए हम लोग भी इसको उसी टाइप में बनाएँगे। और यहाँ पे हम लोग कौन सी लेयर ड्रॉ कर रहे हैं ये तो मुझे याद नहीं है, पर हाँ नेक्स्ट लेयर ड्रॉ कर रहे हैं। तो आप लोग भी थोड़ा सा उसे डार्क रखें क्योंकि इसका स्किन टोन थोड़ा कहीं पे लाइक लाइट नहीं पड़ रही है, तो वो एरिया थोड़ा डार्क है, तो वहाँ पे थोड़ा सा डार्क हो गया है। ब्लेंडिंग के लिए मैं यहाँ पे कोई भी मेकअप ब्रश या टिश्यू पेपर या कॉटन या ब्लेंडर या ब्रश आप कुछ भी यूज़ कर सकते हैं। मैं यहाँ पे यूज़ करती हूँ टिश्यू पेपर और ब्रश, मेकअप ब्रश। मेरे मेकअप ब्रश ऐसे तो काम आते नहीं हैं, तो मैं आर्ट में ही यूज़ कर लेती हूँ। अगेन हम लोग एक लेयर ड्रॉ करेंगे तो और ये एरिया थोड़ा सा डार्क है, इसलिए हम लोग यहाँ पे थोड़ा सा डार्क पेंसिल का यूज़ करेंगे। आप सिक्स बी, एट बी या कोई भी यूज़ कर सकते हैं। फाइव बी से कम तो नहीं होनी चाहिए अगर आपको डार्क एरिया चाहिए तो उसके लिए हम लोग सिक्स बी या एट बी यूज़ कर सकते हैं। फिर हम लोग टिश्यू पेपर की हेल्प से इसको अच्छे से ब्लेंड कर लेंगे और आपको एकदम बहुत क्लीन सरफेस कर देना है ब्लेंड करते करते। और आप देख सकते हैं मैं कितनी देर तक ब्लेंड करती हूँ, कितनी स्पीड से हो रहा है। तो आप लोगों को भी इसे बहुत देर तक ब्लेंड करना है। इसके बाद हम स्किन टेक्सचर देने के लिए जो आइज़ के पास थोड़ा सा आपको, क्योंकि एकदम क्लीन फेस तो होता नहीं है, थोड़ा सा hyper realistic लुक देने के लिए फिर हम यहाँ पे डॉट्स ड्रॉ करेंगे जो कि आइज़ के नीचे होती हैं, थोड़ा ब्लैक थोड़ा वाइट वैसा। फिर हम लोगों को जहाँ पे और डार्क एरिया चाहिए वहाँ पे हम लोग चारकोल पाउडर का यूज़ करके फिर से वहाँ पे शेडिंग करेंगे और उसे अच्छे से ब्लेंड करेंगे।
सेम चारकोल पाउडर का यूज़ करके हम लोग यहाँ पे जो डार्क पोर्शन है उसको और डार्कन करेंगे। उसके बाद फिर हम लोग उसको अच्छे से ब्लेंड करेंगे। इसके लिए आप को, कोई भी ड्राई मेकअप ब्रश यूज़ कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे अपना मेकअप ब्रश यूज़ करती हूँ जो कि मैंने ऐसे ही लोकल ख़रीद लिया था अमेज़ोन से। अगर आप लोगों को इस ब्रश का लिंक चाहिए तो मैं आप लोगों को प्रोवाइड कर दूँगी, आप लोग मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं। अच्छे से ब्लेंड करने के बाद अब हम लोग मोनो ज़ीरो इरेज़र की हेल्प से जो हाईलाइटेड एरिया है वो जहाँ पे वाटर ड्रॉपलेट्स बह रही हैं वहाँ पे हम लोग थोड़ा सा पॉइंट पॉइंट करके हाईलाइट्स देंगे और वाटर ड्रॉपलेट्स की जो एज है उस पर हम लोग लाइंस ड्रॉ करके उसको हाईलाइट करेंगे। जैसे कि मैं यहाँ पे कर रही हूँ, आप बिल्कुल सेम टेक्निक को यूज़ कर सकते हैं। और अगर आपके पास कोई अलग टेक्निक है, यहाँ पे आप वाइट जेल पेन का यूज़ करके भी हाईलाइट दे सकते हैं, लेकिन मैंने यहाँ पे मोनो ज़ीरो इरेज़र का यूज़ करके थोड़ा सा हाईलाइट दिया है। इसके बाद मैं फिर वाइट जेल पेन का यूज़ करके फिर उसको और हाईलाइट दूँगी, तो इससे थोड़ा सा रियलिस्टिक लुक आता है, इसलिए मैं इस टेक्निक को यूज़ करती हूँ। इस टेक्निक को करने के लिए आपका जो मोनो ज़ीरो इरेज़र है उसकी टिप बहुत ही शार्प होनी चाहिए। उसको करने के लिए आप कोई भी ब्लेड यूज़ कर सकते हैं, नहीं तो आप सैंड पेपर में रब कर सकते हैं। तो मैं यहाँ पे एक न्यू टेक्निक यूज़ कर रही हूँ थोड़ा सा हाईलाइट देने के लिए, लेकिन मुझे कुछ समझ में नहीं आया, तो इसलिए मैंने इसको नहीं यूज़ किया है। तो इसे मैंने एक वीडियो में देखा था, लेकिन मुझे ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगा इसका जो रिज़ल्ट निकला है, तो इसलिए मैं इसको नहीं यूज़ कर रही हूँ। आप लोग चाहे तो ट्राई कर सकते हैं इसे। यहाँ पे हम लोग इलेक्ट्रिक इरेज़र का यूज़ करके जहाँ पे लाइट ज़्यादा पड़ती है तो हाईलाइटेड एरिया में वहाँ पे हम लोग थोड़ा सा ज़्यादा हाईलाइट करेंगे। और जहाँ पे आपको बहुत एकदम शार्प लाइट चाहिए कि शार्प हाईलाइट हो, वहाँ पे भी आप इसको यूज़ कर सकते हैं। मैं जो चारकोल पाउडर और ग्रेफाइट पाउडर यूज़ करती हूँ तो मैं उसको कहीं से भी बाय नहीं करती हूँ, मैं मैं उसको अपने हाथों से बनाती हूँ। हम लोगों की पेंसिल्स की जो लीड्स टूट जाती हैं और हम लोग के दिल में बहुत दर्द होता है, तो मैं उनको कलेक्ट करके रखती हूँ, फिर एक साथ उनको सैंड पेपर पे रब करके उसका मैं उसको कलेक्ट करके रख लेती हूँ। और आप जो बहुत एक्सपेंसिव पाउडर ख़रीदते हैं तो उससे अच्छा है कि आप घर पे ही बना लें और उसे यूज़ करें। हम लोगों का ये वीडियो लगभग ख़त्म होने को है, तो मैं इसे ज़्यादा लंबा नहीं करूँगी, इसका नेक्स्ट पार्ट मैं जल्दी ही अपलोड करूँगी। I hope कि आप लोग को ईच एंड एवरी स्टेप बहुत अच्छे से समझ में आ गए हैं। अगर नहीं समझ में आया तो आप लोग मुझसे पूछ सकते हैं। कोई भी क्वेरी आप लोग मुझे इंस्टाग्राम पे दिशा डॉट आर्ट्स पे पूछ सकते हैं, नहीं तो आप लोग यहीं पे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। अब हम लोग आईज़ के लोअर पार्ट पे थोड़ा सा हाईलाइट करेंगे और यहाँ पे मैं यूज़ कर रही हूँ इलेक्ट्रिक इरेज़र। आप चाहें तो यहाँ पे नीडेबल इरेज़र यूज़ कर सकते हैं या फिर मोनो ज़ीरो इरेज़र, या आप डायरेक्टली जेल पेन का यूज़ करके उसको हाईलाइट दे सकते हैं। I hope कि आप लोगों को ये वीडियो अच्छा लगा हो और please subscribe to my YouTube channel. Thank you for watching.